नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे गुरु का ये जो राशि परिवर्तन हो रहा है ये वृषभ लगन के जातकों के लिए किस तरह का परिणाम देगा। बहुत ही महत्वपूर्ण होता है कि हम अपनी जन्म कुंडली में इसके परिणामों को समझें, साथ में इसको फलित कैसे करें, क्योंकि फलादेश करना बहुत जरूरी है। क्योंकि आप इस चीज को समझिए कि आप अकेले नहीं हैं इस धरती के ऊपर जिसका वृषभ लगन है, आप जैसे हजारों लाखों करोड़ों लोग हैं। तो सभी लोग जो हैं उन लोगों के लिए गुरु अच्छा परिणाम दे या फिर बुरा परिणाम दे, ये एक जैसा नहीं हो सकता, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की जन्म कुंडली अलग है, उनकी उम्र अलग है, उम्र के पड़ाव अलग है। जैसे कोई व्यक्ति है वो बच्चा है तो बच्चे के लिए वो भी वृषभ लगन का है तो उसके लिए पढ़ाई की योग्यता ज़्यादा है। कोई अगर जवान है तो उसके लिए जो है वो नौकरी की योग्यता या व्यवसाय की योग्यता ज़्यादा है। कोई अगर बूढ़ा है तो उसे पेंशन की या फिर अपने हेल्थ से संबंधित चीज़ों की आवश्यकता ज़्यादा है। तो उसी प्रकार देश काल और रीति के अनुकूल परिणाम मिलता है। साथ में जो परिणाम मिलता है वो मिलता है हमें अपनी जन्म कुंडली से, क्योंकि जो गुरु गोचर कर रहा है ये डिग्रियों से गोचर कर रहा है। गुरु कोई अपनी मन मर्जी से नहीं चला है कि भाई अब मैं कुंभ में आ जाता हूँ, फिर मैं मकर में आ जाऊंगा, फिर मीन में आ जाऊंगा, नहीं, ये गुरु का एक कर्म होता है और गुरु अपने आप चलता है डिग्रियों के द्वारा। तो गुरु यहाँ पे जीरो डिग्री से प्रारंभ हुआ है और ये सात डिग्री तक जाएगा, यानी कि सात डिग्री तक जब गुरु जाएगा तो दो नक्षत्र चलेगा, यानी कि सबसे पहले तो मंगल का धनिष्ठा नक्षत्र, उसके बाद चलेगा राहु के शतभिषा नक्षत्र। तो इसमें जो गुरु हैं वो डिपेंड करेगा मंगल की पोजीशन के ऊपर भी और साथ में राहु की पोजीशन के ऊपर भी। तो जैसे ही गुरु यहाँ पे गोचर किया है तो मंगल वृषभ राशि में भी है तो लगन में गोचर है, तो वृषभ लगन वालों के लिए लाभदायक योग ये बन गया, क्योंकि मान प्रतिष्ठा उनकी बढ़ जाती है। कैसे बढ़ जाती है? क्योंकि गुरु दसवें घर में आया है, दसवां घर मान प्रतिष्ठा का है, अपने कर्म का है, और गुरु जिस नक्षत्र में है उस नक्षत्र का स्वामी लगन में वृषभ राशि के लगन में गोचर कर रहा है, यानी वृषभ राशि में गोचर कर रहा है, तो आपको यहाँ पे फायदा है। गुरु थोड़े दिन, मंगल जो है वो थोड़े दिनों के बाद MITHUN Rashi में जाएगा तो यहाँ पे धन भाव में जाएगा, तो अभी आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ रही है, बाद में इस मान प्रतिष्ठा के द्वारा आपको धन प्राप्ति भी होगी, तो यहाँ पे भी लाभ है। अगर मंगल जिस दिन नीच का हो जाएगा तो आपके फिर भाइयों के या पड़ोसियों से विवाद भी हो सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है नक्षत्रों के द्वारा। और आपके गुरु जब राहु के नक्षत्र में जाएगा तो फिर वापस मान प्रतिष्ठा के योग बनेंगे, और ये डिपेंड करता है आपकी जन्म कुंडली के ऊपर। आपकी जन्म कुंडली में अगर शुभ ग्रहों की दशाएं हैं और वो दशाएं अंतर्दशाएं, प्रत्यंतर दशाएं, तीनों दशाएं, जैसे मैं उदाहरण के तौर पे इस कुंडली में समझाता हूं, जैसे यहाँ पे चंद्रमा में गुरु, गुरु में गुरु चल रहा है, तो जन्म कुंडली का जो ग्रह है जो भी चल रहा है वो अगर इस गुरु से लिंक बना लेता है, लिंक कैसे बनाएगा कि अगर वो कुंभ राशि में ही बैठा है या फिर जो है गुरु की दृष्टियों में बैठा हो, जैसे कि गुरु की एक दृष्टि जो है, यानी कि गुरु की पांचवी दृष्टि जो है वो MITHUN Rashi पे आ रही है, गुरु की सातवीं दृष्टि जो है वो सिंह राशि पे आ रही है, गुरु की नौवीं दृष्टि जो है वो तुला राशि पे। मान लीजिए आपकी अंतर्दशा का स्वामी जो है वो सिंह राशि में बैठा है तो और वो सिंह राशि में बहुत अच्छा बैठा है, मान लीजिए यहाँ पे जो है वो सूर्य ही बैठा हो और सूर्य की अंतर्दशा चल रही हो, तो गुरु जब सूर्य को देखेगा तो आपको प्रॉपर्टी के योग बना देगा। यानी कि मंगल का ये जो गोचर होगा आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। जब आप अपना मकान बनाओगे प्रतिष्ठा तो बढ़ेगी कि भाई आपके परिवार के लोग, आपके कुनबे के लोग कहेंगे ओहो भाई साहब ने मकान बना लिया है, खुद का फ्लैट ले लिया है और खुद का या कोई जमीन जायदाद ले लिया, तो आपका मान सम्मान अपने कुनबे में अपने जो लोग जानने वाले हैं उनमें बढ़ेगा। तो इस तरह से गुरु यहाँ पे बहुत अच्छा परिणाम दे सकता है। तो आपको यहाँ पे समझना है अपनी जन्म कुंडली में दशा अंतर्दशा और अपनी जो भूमिका है, यानी कि उसकी क्या उम्र है और उस उम्र में क्या पड़ाव है, उसको क्या चाहिए। तो ये सारी चीजें जब आपके मन में आ जाती है, जब आंकलन आपके आ जाता है, तो आप जो है वो बाकी लोगों से, बाकी जो वृषभ लगन के लोग हैं उनसे भिन्न हो जाते हो और तब आप इसके परिणामों को आंकलन में देख सकते हो। दसवें घर में, यानी दसवें घर में जब गुरु गोचर करता है तो इसके लिए लाल किताब की एक बहुत ही अच्छी कहावत है, बृहस्पति जब दसवां हुआ स्वर्ग लोक के काम, लालच में दोनों गए माया मिली न राम। यानी कि क्यों? क्योंकि वृषभ लगन वालों के लिए गुरु जो है वो आपका अष्टमेश भी है। तो अष्टमेश क्या है? एक लालच होता है, यानी कि अधिक धन प्राप्ति का, और लाभ घर का भी स्वामी है। तो लाभ घर का स्वामी है, इसका मतलब क्या है कि इसे इच्छा पूर्ति ज्यादा है, बहुत ज्यादा लालसाएं हैं, हर कुछ पाने की कोशिश कर रहा है, चाहे वो कैसे भी मिले, चाहे वो जुए से मिले, लॉटरी से मिले, क्रिकेट से मिले, सट्टे से मिले, कहीं से भी मिले। तो यहाँ पे गुरु जो है वो इस कारण न माया मिली न राम, तो यानी कि सब कुछ गंवा सकता है। तो यहाँ पे ध्यान देने का सबक ये है कि यहाँ पे जब गुरु गोचर कर रहा है तो आप लालच बिल्कुल भी न करें, जो मेहनत से कमाते हो वही आपका है। क्योंकि जन्म कुंडली में गुरु एक नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं, नेगेटिविटी को बिल्कुल भी नहीं दर्शाता। आपको अच्छा धन प्राप्ति हो सकती है अगर आप अच्छे सत्कर्मों से चलोगे। अब दसवें घर में आया हुआ गुरु क्या क्या परिणाम दे सकता है, देखिए। अगर आप शिक्षा से जुड़े हुए काम करते हैं, यानी कि आप विद्यार्थी हैं, तो आपको शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छे लाभ मिलेंगे, क्योंकि आपको आठवां घर जो है वो रिसर्च का है और ग्यारहवां घर जो है लाभ प्राप्ति का है। इन दोनों चीजों पर आपकी लाभ प्राप्ति के योग बनाता है। और साथ में गुरु जो है यहाँ पे गोचर किया है तो एक दृष्टि जो आपकी सेकंड भाव यानी कि आपकी एजुकेशन में आपके अनुभव पे आ रही है, तो आपको अनुभव का पूरा सपोर्ट मिलता है। साथ में आपको जो है वो एक दृष्टि चौथे घर पे आ रही है, जो शिक्षा का भाव है, आपके जो घर का भाव है, यानी घर पे बैठ के आराम से सुख शांति से पढ़ने का, एकाग्रता करने का भाव है, तो वहां पे लाभ मिलता है। और एक दृष्टि छठे घर पे आ रही है जो आपके कंपटीशन को क्लियर कराती है, आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं को, यानी कि जो आप पढ़ाई करके जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं देना चाहते हो उसका आपको लाभ मिलेगा। तो जो शिक्षा से जुड़े हुए यानी कि जो स्टूडेंट है उनको इस तरह का लाभ मिलता है। साथ में जो लोग नौकरी के क्षेत्र में हैं तो उन लोगों को प्रमोशन के लाभ मिलेंगे, क्योंकि गुरु यहाँ पे क्या है कि दसवें घर में गोचर किया, दसवां घर क्या प्रमोशन का है और इच्छा पूर्ति तो दिखाई गई, क्योंकि यहाँ पे गुरु जो है वो तीव्र इच्छा पूर्ति वाला ग्रह है, क्योंकि एक तो लाभ घर का स्वामी है।
दूसरा, मंगल के नक्षत्र में मंगल को क्या है, बहुत जल्दी होती है, रुकता नहीं है, और लगन में बैठ जाए तो फिर आदमी का कहना ही क्या, और फिर राहु जैसे ग्रहों के साथ हो तो फिर और ज्यादा तेज हो जाता है, तो यहाँ पे ज्यादा तीव्रता दिखाएगा। तो नौकरी और व्यवसाय वाले लोगों के लिए यहाँ पे जल्दी जल्दी मान प्रतिष्ठा के और धन लाभ के योग बनते हैं। सावधानी रखें, नेगेटिविटी यानी कि बुरे तरीके से नेगेटिव रोल निभा के आगे बढ़ने की कोशिश न करें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। वही दोहे वाली कहावत है, न तो माया मिलेगी और न राम मिलेगा। तो इस वजह से आप जो है वो आराम से इसको करें, आपको लाभ जरूर मिलेगा। दूसरा, यहाँ पे आपके अगर रिलेशंस की बात करते हैं, यानी कि आपके जो घर परिवार में जो रिलेशन है, तो जैसे आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ती है तो उनमें भी लाभ होता है। आपकी यहाँ पे गुरु की एक जो दृष्टि है वो सेकंड हाउस में जा रही है, तो परिवार वृद्धि को बढ़ाता है, यानी कि ये सेकंड हाउस हमारे परिवार का है, तो यहाँ पे गुरु की दृष्टि आते ही हमारे परिवार की वृद्धि को बढ़ाता है। यहाँ पे जो गुरु, क्योंकि गुरु नैसर्गिक शुभ ग्रह है, वृद्धि का कारक है। हाँ, इस जन्म कुंडली में गुरु शुभ नहीं है, परंतु गुरु नैसर्गिक शुभ ग्रह होने के कारण यहाँ पे परिवार की वृद्धि को बढ़ाता है, यानी कि संतान हो सकती है, शादी के भी योग बन सकते हैं। तो इस तरह के अच्छे लाभ भी हमें होने के योग बनते हैं। हमारे को अगर कोई कानूनी कार्रवाई हो रखी है, यानी कि हम कोई कोर्ट केस मुकदमे में फंसे हुए हैं, तो गुरु की एक दृष्टि, नवीं दृष्टि छठे घर पे आ रही है, दसवें घर के ऊपर आ रही है, इच्छा पूर्ति का भाव है, तो जातक को क्या होगा कि उस कोर्ट केस कचहरी में भी जीत मिल सकती है। देखिए, ये गोचर थोड़े से वक्त का है, तो इस समय पे हम कोई बड़ा निर्णय ले सकते हैं जो हमारा इस तरह के ए, काम इस तरह के समय में या इस थोड़े से समय में कंप्लीट हो सकता है। जैसे कि कोर्ट केस मुकदमे लंबे चलते हैं, लेकिन हमें उसमें कोई जमानत लेनी है या कोई एक विशेष कोई चीज करनी है, तो उसका लाभ हम गुरु के गोचर का ले सकते हैं। दूसरा क्या है कि ये दसवें घर में आ रहा है, तो अगर हमें पदोन्नति करानी है, जैसे हमें कोई प्रमोशन लेना है, तो उसके लिए हम कोई आवेदन करना चाहते हैं, या कोई उसके लिए हम अपने बॉस के साथ कोई बात करना चाहते हैं, या इस तरह की कोई भी तरह का डॉक्यूमेंटेशन क्रियाकलाप करना है, तो उसका पूर्ण रूप से लाभ ले सकते हो। यहाँ पे आपको इस तरह का लाभ जरूर होता है। यहाँ पे आपको भूमि, वाहन, हर तरह के लाभ होते हैं, क्योंकि गुरु की एक दृष्टि जो है चौथे घर पे आती है, तो प्रॉपर्टी के मिलने के योग बनते हैं, भूमि लेने के योग बनते हैं और वाहन के भी योग बनते हैं। ये सारी जो चीजें हैं ये जब ही होगी जब आपकी जन्म कुंडली के अंदर चल रही दशा अंतर्दशा होगी। साथ में जिस ग्रह से गोचर करेगा, यानी जिस ग्रह से कोऑर्डिनेशन करेगा, अब जैसे मैंने परिणाम बताया तो मैंने तो सारे परिणाम बताए, लेकिन जरूरी नहीं है कि ये सारे परिणाम आपको मिले, क्योंकि ये सारे परिणाम आपको नहीं मिल सकते, क्योंकि आपका कोई ना कोई एक ग्रह गुरु से संबंध बनाएगा या दो ग्रह बनाएंगे। जैसे मान लीजिए मैंने जैसे कहा था कि सूर्य, तो सूर्य तो यहाँ पे गोचर में आया नहीं। मान लीजिए आपका सूर्य गुरु से लिंक तो कर लिया और सूर्य जो है वो अंतर्दशा, महादशा, प्रत्यंतरदशा में है ही नहीं, तो इसका मतलब आप सिर्फ बैठे रहे, आपको इसका परिणाम नहीं मिलना है।
आपको जब भी मिलेगा जब यहाँ पे दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतरदशा के स्वामी कहीं ना कहीं जुड़ेंगे, क्योंकि जब आपका लिंक बनेगा तभी तो परिणाम मिलेगा। बाकी आपकी धरती पे कुछ भी क्या हो रहा है आपको क्या करना है, जब आपको यहाँ पे परिणाम मिलेगा जब आपका यहाँ पे लिंक बनेगा। जैसे उदाहरण के लिए गुरु का संबंध जो है वो दूसरे घर में बैठे हुए ग्रह के साथ हो गया, जैसे यहाँ पे मान लीजिए कि बुध ही बैठा है तो बुध के साथ हो गया, या फिर मान लीजिए कि जन्म कुंडली का मंगल बैठा है तो मंगल के साथ हो गया। तो मंगल क्या है, जन्म कुंडली का सप्तमेश है, तो क्या करेगा, सेकंड चाइल्ड के योग बना सकता है अगर उसकी शादी हुई है या पहला बच्चा हो गया है तो। या फिर क्या करेगा कि जातक को जो है वो विवाह के लिए योग बना देगा, या फिर फर्स्ट चाइल्ड के भी योग बना सकता है, परिवार वृद्धि के योग बना सकता है। तो इस तरह के आपको लाभ हो सकते हैं। बाकी आपको ये नहीं कि भाई कोर्ट केस मुकदमा जीत जाओ या ऐसे नहीं, क्योंकि जिस ग्रह से संबंध बनाएगा वो ग्रह क्या भूमिका में है उसी से लाभ मिलेगा। ये बहुत महत्वपूर्ण है। और उस ग्रह की डिग्री भी उतनी होनी चाहिए जितनी डिग्री इस ग्रह की, क्योंकि जब आप दृष्टियों को देखते हो, दृष्टियों को समझते हो, तो ये सब दृष्टियों का खेल है, डिग्रियों का। यहाँ पे जीरो डिग्री से प्रारंभ होगा, सात डिग्री से चलेगा। अगर यहाँ पे MITHUN Rashi में, सिंह राशि में, तुला राशि में कोई ग्रह अगर इस सात डिग्री के लगभग बैठा है तभी उसे संबंध होगा, तभी परिणाम मिलेंगे, अन्यथा आपको परिणाम नहीं मिलेंगे। आप सिर्फ बैठे रह जाओगे, आप सिर्फ वेट करते रह जाओगे, आपको परिणाम नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये गोचर इसी तरह से परिणाम देते हैं। लोग तो मूर्ख बनाने के लिए कह देते हैं कि गुरु का गोचर आपके दसवें घर में हो गया, वृषभ लगन वालों पांच राशियों का भाग्य उदय हो जाएगा, तीन राशियों का भाग्य फूट जाएगा। ये सब मूर्ख बनाने का धंधा है और कुछ नहीं है, क्योंकि यहाँ पे हर वो चीज जो है वो डिग्री, नक्षत्र, उप नक्षत्र, आपके नवमा, दसवां, सर्वाष्टक वर्ग, भिन्नाष्टक वर्ग सबसे मिल के चलती है। आपको जो परिणाम मिल रहा है वो अपनी जन्म कुंडली से मिल रहा है, आपके प्रारब्ध से मिल रहा है, और उस प्रारब्ध के ऊपर अगर गोचर का गोचर हो रहा है, यानी गोचर के ग्रहों का गोचर होगा, तब आपकी वो घटना घटित होगी, अगर वो वहां पे घटित होने के नियम है। नहीं तो ये ग्रह गोचर करके चला जाएगा, आप जो है बैठे रह जाओगे। तो अब इसके अलावा अगर अशुभ परिणाम होते हैं तो किस तरह के होंगे? अशुभ परिणामों में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे अगर गुरु कहीं ना कहीं चल रही बुरी अंतर्दशा, नीच की अंतर्दशा से जुड़ेगा तो जातक का मान प्रतिष्ठा घटेगी। जातक के जो है वो परिवार भाव में लड़ाई झगड़ा होगा, जिसके कारण उसका जो है मानसिक तौर पे अशांति होगी और उसके जानने वाले लोगों में उसकी जो है वो प्रतिष्ठा घटेगी। साथ में भूमि के विवाद हो सकते हैं, भूमि से संबंधित नुकसान हो सकते हैं, पैसा जो है वो कहीं फंस सकता है, गाड़ी घर इनके किराए बढ़ सकते हैं, इनके जो पैसे के खर्च ज़्यादा हो सकते हैं। साथ में नौकरी में भयंकर कंपटीशन आ जाएगा, नौकरी में उतार चढ़ाव हो जाएगा। इस तरह से जातक के भयंकर उतार चढ़ाव आएंगे, जिससे कि जातक भयंकर परेशान हो जाएगा और कहीं ना कहीं जो है वो जातक डिप्रेशन में आना शुरू हो जाएगा और वो सोचेगा कि मेरा जीवन जो है व्यर्थ है। क्योंकि गुरु जब अपनी नीचता पे आता है तो सब कुछ खत्म कर देता है, क्योंकि ये नैसर्गिक शुभ ग्रह है और ऐसे ग्रह जब नेगेटिविटी में आती है तो जातक की वर्दी को काटते हैं। जब आदमी की वर्दी कट जाती है तो सब कुछ कट जाता है। तो इसलिए आपको सावधानी रखनी पड़ेगी। इसके लिए आप क्या करें, अगर आपका गुरु अशुभ हो जा रहा है तो आप सोने के गहने जो है वो उतार दें, आप सोने के गहने नहीं पहने, नहीं तो आपको नुकसान ज़्यादा होगा। तो ये सावधानी जरूर रखें।
ये महत्वपूर्ण है। तो आज का ये जो वीडियो था ये वृषभ लगन के जातकों के लिए था। कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।